Friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने मोबाइल पर Facebook मैसेंजर ऐप यूज करते हैं और Facebook मैसेंजर ऐप से किसी भी चैट को अगर आप डिलीट कर रहे हैं लेकिन डिलीट नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। इस वीडियो में आपको दो तरीके बताऊंगा, दोनों तरीके आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो कैसे आपको अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको जाना होगा अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद सर्च बार में टाइप करना होगा मैसेंजर, और ये रहा Facebook मैसेंजर का ऑफिशियल ऐप। यहाँ पर देख सकते लिखा है मैसेंजर, नीचे लिखा है अपडेट। आपको सबसे पहले अपने Facebook मैसेंजर का जो ऐप है इसको सबसे पहले अपडेट करना है। अपडेट करने से बहुत सारे लेटेस्ट फीचर जो भी अपडेट आती रहते हैं और साथ में आपके Facebook मैसेंजर पर जो भी प्रॉब्लम होंगी वो भी सॉल्व हो जाएंगी। दूसरा तरीका है, आपको सबके के लिए सबसे पहले मोबाइल की सेटिंग्स पर जाना है। अब आपके फ़ोन में जितनी भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा आपको नीचे जाना होगा, यहाँ पर देखने को मिलेगा आपका अपना Facebook मैसेंजर का ऑफिशियल ऐप। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको स्टोरेज में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे लिखा है लेफ्ट साइड पर क्लियर डाटा और क्लियर कैसे, क्लियर कैसे में क्लिक करेंगे। इससे जितनी भी टेम्परेरी फाइलें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। बैक होके वापस आएंगे, नीचे आपको सबसे राइट में लिखा है फोर्स स्टॉप, यहाँ क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ लिखा है force stop, if you force stop an app it may because error. इसके बाद ओके करेंगे। इसके बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद मैसेंजर ऐप ओपन करेंगे। इसके बाद किसी भी चैट को लॉन्ग प्रेस करेंगे, डिलीट में क्लिक करेंगे और डिलीट करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं आपकी चैट डिलीट होना स्टार्ट हो जाएगी और आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।